Welcome my friends आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा important है friends क्योंकि आज मैं इस वीडियो में जिस सांप के उपर बात करूँगा उसके बारे में तो हर जगए चर्चाए होती रहती है और हर व्यक्ति की इस सांप को लेकर कोई न कोई कहानी जरूर होती है जी हाँ friends आपने सही पहचाना आज हम बात करेंगे नाग यानी कोबरा की फ्रेंड्स जैसे शेर जंगल का राजा होता है वैसे ही सांपों में कोबरा भी अपने आप में एक राजा ही है फ्रेंड्स वैसे तो विश्व में कोबरा की कुल बहुत सारी परजातियां पाई जाती है जिसमें से 30 परजातियां बहुत ज़्यादा फेमस है उनके उपर भी मैं अलग से वीडियो बना दूँगा पर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने भारतिय कोबरा की यानि इंडियन स्पेक्टर्ड कोबरा की दोस्तों आप सब की जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि हमारे भारत देश में भी कोबरा की कुल लगबग 5 परजातियां पाई जाती है जिसमें से हैं इंडियन स्पेक्टर्ड कोबरा जिसको हम अपनी भाषा में नाग कहते हैं और दूसरा है इंडियन मोनोकॉल्ड कोब की हमारे देश में पाई जाती है और आज इस वीडियो में हम लोग मुख्य तोर पर बात करेंगे इंडियन स्पेक्टर्ड कोबरा जिसको हम लोग हिंदी में नाग कहते हैं इंडियन मोनोकॉल्ड कोबरा और कींग कोबरा के उपर भी दोस्तों मैं अलग से वीडियो देश में जो चार सबसे ज़्यदा जहरीले सांप हैं उनको बिग फोर फैमिली कहा जाता है उसमें जो चार सांप हैं वो हैं कोबरा, करेत, रसल वाइपर और सौस केल्ड वाइपर तो चलिए दोस्तों कोबरा को उपर चर्चा आगे बढ़ाते हैं इसका जो संटफिक नेम है वो नाजा नाजा है फ्रेंड्स और जो इंडियन स्पेक्टल कोबरा है इसका जो साइज है कुल एक से लेकर डेड़ मिटर के बीच में होता है और अधिक से अधिक ये दो से दो पॉंट दो मिटर तक हो सकता है फ्रेंड्स इसका जो वजन होता है वो दो से तीन केजी के हासपास होता है अगर बात करें इस सापके कलर की यानि जिए दिखने में कैसा होता है तो руз इसका जब सकिन कलर होता है वो ग्रे, ब्राउन, रेडिश, ब्लैक और यलो कलर में मिलता है इसकी जो बॉड़ी होती है वो सिलिंड्रिकल होती है और आखें जो होती है वो round यानि गोलाकार होती है पूंच पतली होती है और इसकी जो body होती है वो slippery होती है यानि अगर कोई इसको हाथ में पकड़ ले तो यह साथ फिसल के हाथ से निचे गिर जाएगा चलिए friends अब बात कर लेते हैं इस साथ के distribution यानि जो हमारा Indian spectral cobra है यानि नाग वो कहां कहां पाया जाता है तो दोस्तों सबसे ज़्यादा तो यह हमारे देश भारत में ही पाया जाता है और इसकी अतरिक्त यह पाकिस्तान शिरलंका, बांगलादेश और निपाल में भी पाया जाता है चलिए आप बत कर लेते हैं ये साप क्या-क्या खाता है तो फ्रेंड्स हमको पता ही है कि कोबरा भी कार्निवोर्स है यानि ये मासाहरी है तो ये अपने भोजन में मुख्यते चूहों को छिपकली मेढ़क, पक्षी और बाकी छोटे-छोटे सापों को खाता है अगर बात करें कोबरा सनेक के प्रजनन की तो जो फीमेल कोबरा होती है वो लगबग 10-30 अंडे एक बार में देती है और ये अंडे वो अपरेल से लेकर जुलाई महिने के बीच में देती है उसके बाद अंडो का जो इनकुवेशन पिरेड है यानि अंडो को सेने का जो टोटल पिरेड होता है वो 2-3 मेने का होता है उसके बाद अंडो की हैचिंग हो जाती है जिसमें से जो बच्चे निकलते हैं उनकी लंबाई 20 से लेकर 30 सेंटिमेटर तक हो सकती है फ्रेंड्स बहुत जादा इंपोर्टन बात बताना चाता हूँ कि जो कोबरा के बच्चे होते हैं ये जनम से ही अपनी मा के पेट से जहर लेकर निकलते हैं अगर ये किसे को काट लें तो इनसान के निश्य ही मौत हो सकती है अगर उसका सही समय पे इलाज नहीं किया गया तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कोबरा के हंटिंग स्टैल यानि इसके शिकार करने के तरीके को तो फ्रेंड्स कोबरा जो होता है वो दो तरीके से शिकार करता है पहला अगर जानवर इसके आसपास गूम रहा हो तो वो जो हलचल करता है उसकी हलचल को ये अपनी जीब को हवो में बाहर निकाल कर महसूस कर लेता है फिर उसकी और चला जाता है और उसको अपने मूँ में जकड कर उसमें अपना जहर डाल देता है फिर जब वो जानवर मर जाता है तो उसको ये पूरा का पूरा ये निगल जाता है दूसरा तरीका ये है दोस्तों कि ये अपने से दूर मौजूद शिकार की जो समेल होती है उसको ये महसूस करता है अपनी जीब के सहारे से तो उसकी जो गंद होती है ठीक उसको डिटेक्ट करते हुए उसी की ओर बढ़ जाता है और उस शिकार को पकड़ कर वापस वही अपना जहर भर के उसको मार देता है और उसको निगल जाता है अब बात कर लेते हैं कोबरा के नेचर बिहेवियर यानि सोभाव के बारे में तो दोस्तों विश्व भर में जितने भी साप पाए जाते हैं उन में से किवल कोबरा ही वो साप है जो हुड बना सकता है यानि फन बना सकता है फ्रेंट्स कोबरा जब अपना फन बनाता है तो यह बहुत ज़्यादा अट्रेक्टिव दिखता है दूसरा पॉइंट यह है कि कोब्रा अपने शरीर का एक तियाई हिस्सा जमीन से उपर उठा सकता है जी है दोस्तों इसके बारे में तो आपने कहीं न कहीं जरूर सुना होगा कि कोब्रा जो होता है वो जमीन पर बहुत उचा खड़ा हो सकता है आगे बात करते हैं दोस्तों कोब्रा जो सनेक होते हैं वो सुभाव से बहुत ज़्यादा intelligent snake होते हैं ये बहुत ही अच्छा swimmer यानि तैरने में बहुत ही ज़्यादा महिर होते हैं और ये पेड़ों पर भी चड़ जाते हैं पेड़ों पर चड़ कर ये अक्सर पक्षियों के घोसले में जो अंडे होते हैं ये खा लेते हैं फ्रेंट्स कोब्रा सनेक जो होते हैं वो diurnal होते हैं यानि ये दिन के समय और रात के समय दोनों वक्त शिकार कर सकते हैं फ्रेंट्स आगे बात कर लेते हैं कोब्रा के वैनम यानि जहर की तो दोस्तों हम सब को पता है कि कोब्रा बहुत ही ज़्यादा जहरीला सांफ है इसका जहर भी कॉमन क्रैट की तरह ही निरो टॉक्सिक जहर होता है फ्रेंडस निरो टॉक्सिक जहर जब यह बॉड़ी में इंजेक्ट करता है तो व्यक्ति की सासे फूनली लगती है और सांस रुख जाती है जिसके कारण उसे हार्ट टैक भी आ सकता है और उसके साथ साथ ये नर्वस सिस्टम को डेमेज कर देता है जिसे शरीर के अंग यानि लिवर किड्नी अपना काम करना बंद कर देते हैं और सेंसरी फांक्शन भी बंद हो जाते हैं यानि व्यक्ति को दिखाई पड़ना या सुनना या सुनना बंद हो जाता है फ्रेंड्स इसके साथ साथ कोबरा का जहर व्यक्ति को पैरलाइज भी कर सकता है फ्रेंड्स जब भी साप काटे व्यक्ति को तुरंथ होस्पिटल पहुचा दे जिसे उनकी जान बच जाए जाड़ फूक के चक्कर में ना पड़े फ्रेंड्स कोबरा वैसे राजा हो सकता है लेकिन इसके भी बहुत ज्यादा शत्रू फैले हुए है जंगल में जी हाँ दोस्तों जिनको हम प्रेडेटर्स कहते हैं यानि जो कोबरा का ही शिकार कर लेते हैं उन में से जो तीन सबसे बड़े शत्रू है कोबरा के वो हैं गरोड, मोर और नेवला जी हाँ दोस्तों साप और नेवले की लड़ाई के किस्से तो आपने बहुत सुने होंगे अक्सर नेवला बहुत ज़्यदा कोबरा का शिकार कर लेता है और उसको मार डालता है इनके अलावा जो दूसरे बड़े पक्षी है जैसे बाज और गिद्ध वो भी कोबरा का शिकार कर लेते हैं फ्रेंड्स आगे बात करते हैं कोबरा के हैबिटेट यानि कोब्रा को कहां कहां रहना पसंद है तो फ्रेंड्स कोब्रा जो होते हैं वो क्रॉफिल्ड यानि एकरिकल्चर फिल्ड जहां फसले होती है वहां रहते हैं मैदानी इलाकों में भी यह पाया जाते हैं घास के मैदानों में भी यह रहते हैं और पर्वतो पहाडो चट्टानों में भी ये पाय जाते है वेटलेंड एरिया में भी ये साप अक्सर देखनों को मिल जाता है वेटलेंड मतलब जमीन का वो हिस्सा जो पेड़ पौधों और पानी से ढखा हो उसको jet land कहते हैं वहाँ एस आप अक्सर देखने को मिल जाता है दोस्तों इसके साथ साथ यह जो साफ होते हैं वो पेड़ के जो तने होते हैं उनमें जो छेद होते हैं उसमें भी यह आराम करते हुए पाया जाता है और अक्सर ये लोग जो अपने अंडे होते हैं उसको पेड की तनों के छेद में या चुहे की बिल में देते हैं बात करें अगर कोब्रा के कुल लाइप स्पैन यानि जीवन अवधी की तो दोस्तों कोब्रा के जो लाइप स्पैन होती है यानि जीवन काल की अवधी वो 20 से लेकर 25 वर्श के बीच में होती है फ्रेंड्स हमारे देश में जीव जन्तों की रक्षा के लिए जो कानून बना है उसको वाल्ड प्रोटेक्शन एक्ट कहते हैं जो 1972 में बना था उसमें नागो को यानि इंडियन स्पैक्टरल कोब्रा को संग रक्षन यानि प्रोटेक्शन परदान किया गया है आखिर में बात कर लेते हैं नागो के कल्चलर सिगनिफिकेंस की तो दोस्तों मारे समाज में सांपो को पवित्र जीव माना गया है अक्सर सांपो का देखा जाना बहुत ही शुब माना जाता है और हमारे देश में सांपो की पूजा भी होती है जो नाग पंचमी के दिन की जाती है और इनके बहुत सारे मंदिर भी बने हुए हैं फ्रेंड्स बाकी के जो दो और नाग हैं जैसे इंडियन मोनोकुल्ड कोब्रा जिसको चंदरना कहते हैं और किंग कोब्रा जो सापो का राजा है उसके उपर भी दोस्तों मैं वीडियो बना दूँगा इर्पया इस व आगे दीजिए बाए बाए थेंक्यू फ्रेंड्स इस सांप को स्पेक्टर्ड कोब्रा इसलिए कहा गया है क्योंकि अगर आप इसके हुड यानि फन के पीछे वाले हिस्से पर ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि एक आकरती बनी हुई है जो लगभग स्पेक्टर्ड य